ओ हो हो हो, चलिए आ गए हैं तो इस कॉन्सेप्ट का जवाब दीजिए मुझे। ये दो स्टेटमेंट है आपके सामने। पहला स्टेटमेंट कहता है कि if electric field at a point is zero, electric field at a point is zero, electric field अगर किसी पॉइंट पर जीरो है, इंप्लाइज मतलब पोटेंशियल भी जीरो। ये पहला स्टेटमेंट है। दूसरा स्टेटमेंट, अगर electric if V at a point, V at a point is zero, मतलब किसी पॉइंट पर electric potential zero है, electric potential zero है, इंप्लाइज इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा तो पोटेंशियल भी जीरो, और अगर पोटेंशियल जीरो है तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी जीरो। ये दो स्टेटमेंट सही है या गलत? True true, true false, false true, false false. जल्दी बताएं, जल्दी बताएं, <laughs> जल्दी बता दें। और अगर आपको नहीं पता है तुक्का लगाओ, तुक्का लगाओ। और अगर नहीं पता है तो लेक्चर देखो, इस लेक्चर में मैंने इसे समझाया है, इस कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन किया है बेहतरीन अंदाज में। एंड तक देखते रहिए और मेरे साथ बने रहें। चलिए, हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब और आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Jabish Physics. और electrostatics के सीरीज ऑफ लेक्चर को कंटिन्यूअसली करते हुए इस लेक्चर में हम बात करने वाले हैं relation between electric field and electric potential, जिसे बेसिकली Potential Gradient कहते हैं। कुछ नई बात नहीं है, सब आपका 11th का ही कॉन्सेप्ट यूज किया जा रहा है। किस तरह से हम इसे समझेंगे इन तक देखते रहें। और उसके बाद इस कॉन्सेप्ट के थ्रू, इस कॉन्सेप्ट के थ्रू, इस कॉन्सेप्ट के थ्रू हम समझेंगे कुछ क्वेश्चंस, बेहतरीन क्वेश्चंस, अच्छा क्वेश्चंस और कॉन्सेप्ट जो पूछा जा सकता है असर्शन रीजन के टर्म्स में या ट्रू एंड फॉल्स के टर्म्स में। तो बेसिक कॉन्सेप्ट वाली बात इस वीडियो में होने वाली है, तो इन तक देखते रहें। और electrostatics के जितने भी लेक्चर्स हैं उन सारे लेक्चर्स का एक कंप्लीट प्लेलिस्ट बनाया जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर यहाँ बटन पर मिल जाएगा, तो आप जाकर देख सकते हैं और अपने नॉलेज को बढ़ा सकते हैं। तो चलिए बिना वक्त जाए किए शुरू करते हैं। तो हम पढ़ने वाले हैं relation between electric field and electric potential, electric field and electric potential and electric potential and electric potential क्या है ये ध्यान से देखिए। Relation between electric field and electric potential. सबसे पहले जो हमने पढ़ा हुआ है previous knowledge, PK means PK नहीं है, प्रीवियस नॉलेज। तो प्रीवियस नॉलेज में हमने पढ़ा हुआ है, क्या पढ़ा हुआ है हमने पढ़ा है U initial minus U final is equal to U initial minus U final is equal to integration F vector dot dr vector. ये हमने पढ़ा हुआ है, ये हमारा प्रीवियस नॉलेज। पहला पॉइंट कि U initial minus U final is equal to F vector dot dr vector. और हमने क्या पढ़ा हुआ है? और हमने पढ़ा हुआ है and F vector is equal to डबा u, ठीक है, डबा u by डबा x i cap minus डबा u by डबा y j cap minus डबा u by डबा z के कैप। ये हमने 11th में पढ़ा था 11th में। अब इसे हम electrostatics में यूज करेंगे। इन electrostatics ध्यान से देखते चलिए। इन electrostatics हमने फॉर्मूला क्या क्या पढ़ा है? हमने फॉर्मूला पढ़ा है potential, electric potential is basically potential energy per unit charge, ये हमने पढ़ा। दूसरी चीज जो हमने पढ़ी है, एक तो पोटेंशियल, दूसरा electric field is basically force per unit charge. अब बस रिप्लेस करो, you initial को क्या लिख सकते हो, तो लिख सकते हैं sir V initial Q naught minus U final को क्या लिख सकते हो, तो Q naught V final is equal to F, क्या लिख सकते हैं एफ, एफ को क्या लिख सकते हैं, तो सर एफ को लिख सकते हैं Q naught E dot dr। Sir Q naught common लेकर कर दीजिए, उड़ा दीजिए, तो क्या बचा, V initial minus V final is equal to integration E vector dot dr vector. Oh my god, यही तो रिलेशन है electric field and electric potential. Ji sir, ji sir. अब ध्यान से देखिए कि if initial and initial minus final, initial minus final, जाहिर सी बात है इनिशियल बड़ा है और फाइनल छोटा है, तभी तो ये पॉजिटिव है। तो अगर मैं इसे नेगेटिव करूं तो और हम इसे क्या लिख सकते हैं, इसे मैं ऐसे लिख सकता हूं V final minus V initial, ऐसा is equal to E dr, ठीक है, EDR। अभी तक इंटीग्रेशन, अगर मान लीजिए ये बहुत छोटा हो गया तब तो ये EDR ही होगा, तब तो ये EDR ही होगा। अब जब ये EDR होगा तो dr इधर भेज दो, तो E is equal to क्या हो गया basically minus dV upon dr, and this is known as electric potential, this is known as potential gradient, potential gradient.
इसे क्या कहेंगे? Potential gradient. ये अपने आप में एक बहुत अच्छा टर्म है जो सबसे ज्यादा हम लोग मतलब बहुत जगह यूज होगा कैपेसिटर में खास करके। इसका मतलब क्या है, अगर मैं इसे मीनिंग इस it means ये क्या बताना चाह रहा है, ध्यान से देखिए। Electric field into potential upon distance, potential upon distance, इसका मतलब कि पोटेंशियल is equal to क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड इनटू डिस्टेंस। इसका मतलब अगर कहीं पर इलेक्ट्रिक फील्ड किसी रेंज में है तो वहां पर पोटेंशियल होगा। बात समझ में आ रही? अगर इसका मतलब क्या हुआ, potential is equal to E into electric field into distance. इसका मतलब कि अगर किसी इलेक्ट्रिक फील्ड किसी रेंज में है तो वहां पर पोटेंशियल होगा। जैसे कैपेसिटर हम लोग पढ़ेंगे आगे, तो मान लीजिए एक प्लेट है पॉजिटिव प्लेट, दूसरा प्लेट है नेगेटिव प्लेट, तो इस दोनों के बीच में जाहिर सी बात है इलेक्ट्रिक फील्ड है, और जाहिर सी बात है कि इस दोनों प्लेट के बीच में कुछ ना कुछ दूरी भी, ओ my God, electric field भी है और डिस्टेंस भी, इलेक्ट्रिक फील्ड भी है एंड डिस्टेंस भी है। तो जाहिर सी बात है कि अगर हम इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दें, इसका मतलब इस दोनों के बीच में क्या मिलेगा हमें, पोटेंशियल मिलेगा। क्या मिलेगा? पोटेंशियल। बात समझ में आ रही है? तो ये कहानी है, ये कंक्लूजन है बेसिकली। तो रिलेशन किसके बीच में, electric field and electric potential. तो हमने जो पिछला नॉलेज है वो सही, चेंज इन पोटेंशियल। अब आप कहिएगा सर पिछले कहां हमने पढ़ा, इसी चैप्टर में पढ़ा है, हालांकि 11th में भी पढ़ा, इसी चैप्टर में पढ़ा हमने। इसमें क्या पढ़ा, डेल्टा यू बराबर minus work done by conservative force बराबर वर्क डन बाय एक्सटर्नल। क्या ये वही तो है, delta U, U initial minus U final is equal to FDR, force work done क्या होता है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। तो इसी चैप्टर में हमने पढ़ा है, तो ये हमने निकाल लिया। अब ध्यान से देखिए, यहां की कहानी तो हो गई, अब बचता है ये। अब ध्यान से देखो, इसको भी electrostatics में ऐड करना है। इन electrostatics फोर्स को क्या लिख सकते हैं, QE। Force को क्या लिख सकते हैं, QE। तो Q naught E <laughs> Q naught E और माइनस डबा you, you को क्या लिख सकते हैं, VQ naught, Q naught V डबा X I cap minus Q naught V, ठीक है, डबा y j cap minus Q naught v डबा Q not we डबा z के कैप। अब ध्यान से देखिए, क्यू not common निकाल के उड़ा दो, क्यू not common लेके उड़ा दीजिए, तो क्या बचा, E vector is equal to minus डबा we by डबा x i cap minus डबा we by डबा y j cap minus डबा we by डबा z के कैप। ओ हो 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 ओ हो हो, बात समझ में आ रही है। ये डबा क्या है सर, ये तो मैंने पहली दफा देख रहा हूं। डबा is partial differential. Partial differential means, अभी सवाल बताऊंगा तो मैं उसमें क्लियर कर दूंगा। अगर ई कुछ फंक्शन दिया हो, जैसे मान लीजिए दिया हो कुछ इस तरह, e is equal to 2xy 2x square y plus, ठीक है, मान लीजिए ऐसा कुछ दिया है, और दिया हुआ है 2xy square, कुछ इस तरह का दिया हुआ है, ठीक है, कुछ इस तरह का दिया हुआ है। तो एक बार इसे हम सिर्फ और सिर्फ x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे और मान लेंगे कि उसके अलावा जितने भी टर्म्स है वो सारे के सारे कांस्टेंट है। फिर जब हम इसे y के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे तो y को छोड़ के जितने भी टर्म होंगे x y z में से y को छोड़ करके जितने भी टर्म्स होंगे उन सबको हम ये कांस्टेंट मान के बाहर निकाल लेंगे। इसे ही कहते हैं पार्शियल डिफरेंशियल। बात समझ में आ रही है? एक सवाल हम लोग करेंगे इसी के ऊपर बेस्ड, तो ये कॉन्सेप्ट नोट कर लीजिए, बेहतरीन अंदाज में मजा आने वाला है, फर्स्ट क्लास अंदाज। इक्वल टू दिया हुआ है कितना, 3x square y square i cap plus 2x cube y j cap, और a है चार्ज है, कोई चार्ज को ले जाया गया कहां पर, a से लेकर b पर। A पर उसका पोटेंशियल कितना है, 10 वोल्ट, तो b पर उसका पोटेंशियल कितना होगा, a का कोऑर्डिनेट दिया गया है 1, 1 और b का कोऑर्डिनेट दिया गया है 2, 3। अब ध्यान से समझते हैं इसे किस तरह से करेंगे, ये किस तरह का सवाल है। तो हमने यहां पढ़ा है, ये इस फॉर्मूला को यूज करेंगे। किसे यूज करेंगे, इस फॉर्मूला को। तो इसे हम कहां से कहां ले जा रहे हैं, ए से बी, मतलब कि इस फॉर्मूला को अगर हम लिखें सॉल्यूशन, इस फॉर्मूला को डायरेक्ट, तो इनिशियल पॉइंट ए है तो लिखेंगे V A minus V B is equal to integral E vector dot D R vector, तो E vector dot D R vector. अब ध्यान से देखिए, तो E vector dot D R vector, तो वी ए, ए का पोटेंशियल कितना है, 10 वोल्ट, तो हमने यहां 10 वोल्ट लिख दिया, माइनस वीबी, माइनस वीबी। अब यहां पर हम क्या लिखें, अब हम यहां पर क्या लिखें, आप ध्यान से देखिए। तो हम क्या करेंगे, इस चीज को यहां लिख लेते हैं, E vector is equal to 3x square y square I cap plus 2x cube y j cap। अब इसे सर किस तरह से हम डिफरेंशिएट इंटीग्रेट करें, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है किस तरह से इंटीग्रेट किया जाएगा। तो हम क्या करते हैं, इसे पार्शियली इंटीग्रेट करेंगे। पार्शियली इंटीग्रेट, जैसे मैंने उस वाले dv वाले में बताया था, E is equal to minus डबा v by डबा x I cap minus डबा v by डबा y j cap minus डबा v by डबा z k cap। इस वाले में मैंने बताया था कि v अगर फंक्शन दिया होगा, v is equal to like कुछ इस तरह का 3x square y plus 2x y square plus x y z, कुछ इस तरह से दिया होगा। तो जब हम इसे डिफरेंशिएट करेंगे x के रिस्पेक्ट में, तो x को छोड़कर 3 और y दोनों ही कांस्टेंट हो जाएगा। फिर जब हम इसे डिफरेंशिएट करेंगे y के रिस्पेक्ट में, तो y को छोड़कर के 2 और x दोनों ही कांस्टेंट हो जाएगा। और जब हम इसे डिफरेंशिएट करेंगे z के रिस्पेक्ट में, तो z को छोड़ करके x और y दोनों ही क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। सिमिलरली यहां पर ये पार्शियल डिफरेंशियल है या नहीं है, इसे चेक कर लेते हैं। चेक करने का तरीका क्या है, तो चेक करने का तरीका यह है कि हम क्या करेंगे कि इस दोनों को ही पार्शियली इंटीग्रेट करेंगे। पहले इसे हम पार्शियली इंटीग्रेट करेंगे x के रेस्पेक्ट में, और इसे हम पार्शियली इंटीग्रेट करेंगे y के रेस्पेक्ट में, और देखेंगे, चेक करेंगे कि क्या दोनों का आंसर सेम आ रहा है। अगर दोनों का आंसर सेम आ रहा है, इसका मतलब वो पार्शियल डिफरेंशियल है, और पार्शियल डिफरेंशियल है तो दोनों का जो रिजल्ट आएगा उसे हम डायरेक्ट यहां पुट कर देंगे। बात समझ में आ रही कैसे? देखिए, सबसे पहले हम इस वाले को इंटीग्रेट करते हैं, तो 3x square y square dx, क्योंकि पार्शियली इंटीग्रेट करने पहले आई कैप है dx के रिस्पेक्ट में, तो 3y square को हमने कांस्टेंट मान लिया और बाहर कर दिया, तो x square dx, तो कितना आ गया ये 3 स्क्वायर और ये आ गया x cube by 3, integrate करेंगे तो 3 से 3 चला गया, तो कितना आ गया x cube Y square, ये आ रहा है। अब इस वाले को पार्शियली इंटीग्रेट करो y के रिस्पेक्ट में, तो 2x cube y dy, तो बाहर निकाल देंगे 2x cube को बाहर निकाल देंगे, अंदर बचेगा y dy, तो इसका आंसर आ जाएगा 2x cube y square by 2, 2 से 2 चला गया तो x cube y square. Oh my god, ये दोनों ही तो सेम है, इसका मतलब सेम है, इसका मतलब ये दोनों ही पार्शियल डिफरेंशियल है। बात समझ में आ रही? अब पार्शियल डिफरेंशियल है तो हम डायरेक्ट यहां पर क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं d x cube y square, ये लिख सकते हैं। अगर आप इसे डिफरेंशिएट करोगे तो ये यही आएगा। बात समझ में आ रही है? तो हमने इस वैल्यू को ऐसा लिख दिया। क्यों ऐसा लिख दिया? क्योंकि ये पार्शियल डिफरेंशियल था, चेक हमने किया, चेक हमने किया, एक को पहले dx के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट किया और दूसरे वाले को dy के रेस्पेक्ट में, और दोनों का ही रिजल्ट सेम आया तो हमने दोनों को यहाँ लिख दिया। दोनों का रिजल्ट सेम है तो जो आ रहा है वो हमने यहाँ लिख दिया। बात समझ में आ रही है। अब ये जो dx cube y square है, अब इसका हमें लिमिट लिखना है, ठीक है। लिमिट कहां से कहां तक, तो लिमिट अगर हम लिखें तो लिमिट ध्यान से देखिए, इसमें हम पहले लोअर लिमिट, तो लोअर लिमिट कितना है x का 1, तो यहां पर 1 पुट कीजिए पहले। अच्छा चलो यहीं पर कर लेता हूं मैं। ये कितना आ गया 10 volt, 10 volt minus VB is equal to, अब ध्यान से देखिए इसका लिमिट डालना है तो पहले x कितना इनिशियल 1, तो 1 का क्यूब 1 और 2 का क्यूब कितना हो जाएगा 8, 2 का क्यूब कितना हो जाएगा 8, तो 8 माइनस 1 कितना हो गया, 8 माइनस 1 कितना हो गया, हाँ 8, ठीक है। 1 का क्यूब हो गया 1 और 8 का क्यूब कितना हो गया 8, सॉरी 2 का क्यूब कितना हो गया 8, तो 8 माइनस 1 is 7। एक सेकेंड, एक सेकेंड, शिट शिट शिट, फिर से देखिए, वो x initial x और y कितना है, इनिशियल x और इनिशियल y कितना है 1, तो यहां 1 पुट करो तो 1 का क्यूब भी 1 होगा और 1 का क्यूब स्क्वायर भी 1 होगा, तो इनिशियल वैल्यू कितनी आ गई 1। अब ये पुट करो, 2 का क्यूब कितना हो गया 8 और 3 का स्क्वायर कितना हो गया 9, तो 8 9 जा 72। बात समझ में आ रही है। पहले हमने इसमें क्या डाल दिया, ये डाल दिया, ठीक है, ये डाल दिया, कितना डाल दिया 1 का क्यूब और 1 का स्क्वायर, तो 1 आएगा, 1 इंटू 1, और 2 का क्यूब कितना हुआ 8 और 3 का स्क्वायर कितना हुआ 9, तो 8 9 जा 72। बात समझ में आ रही है? यस सर, समझ में आ रही है। तो अब इसमें वैल्यू पुट कर दो, वैल्यू पुट करोगे तो कितना होगा 72, अपर लिमिट रखेंगे और घटाएंगे लोअर लिमिट तो कितना हो जाएगा -1, तो कितना आ गया minus VB is equal to 72 में से 1 गया तो 71 माइनस 10 वोल्ट, तो कितना आ गया ये 61 वोल्ट VB, तो VB minus इधर चला गया तो VB की वैल्यू कितनी आ गई -61 वोल्ट। क्या ये बात समझ में आ रही है? बिल्कुल सर, बहुत अच्छे तरह से समझ में आ रही है कि आपने क्या किया है, ठीक है। तो ये चीजें समझ में आई आपको, बेहतरीन अंदाज में समझ में आया होगा। हालांकि ये कोई नई बात नहीं है, 11th में भी पढ़ा हमने, और इस पर मैंने कंजर्वेटिव फोर्स वाला लेक्चर आप देख लो, उसमें मैंने सिर्फ यही बताया, सिर्फ ओनली यही इस चीज को डिस्कस किया है मैंने। तो यहाँ लिंक डिस्प्ले हो रहा है तो आप जाकर देख सकते हैं, ठीक है, आई बटन पर मिल जाएगा आपको, देख लीजिए फिर, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट नोट करो, स्क्रीनशॉट लो, ठीक है। फिर उसके बाद अब एक और क्वेश्चन हम लोग अच्छे तरह से बनाएंगे। यहां पर अब हमारे सामने तीन क्वेश्चन है बेसिकली, 1 2 3। पहला क्वेश्चन कहता है कि अगर इलेक्ट्रिक फील्ड किसी पॉइंट पर जीरो है, इंप्लाइज पोटेंशियल भी जीरो, क्या लगता है ट्रू होगा या फॉल्स होगा?
करो, कमेंट करो, मन में सोचो। अगर potential at a point is zero, अगर किसी पॉइंट पर पोटेंशियल जीरो है, क्या इलेक्ट्रिक फील्ड भी जीरो होगा? सोचिए इस मुद्दे पर। चलो इसे समझते हैं। क्वेश्चन 1, ये क्वेश्चन 1 है, ये क्वेश्चन 2 है और ये क्वेश्चन 3 है। समझते हैं, पहले क्वेश्चन 1 को समझना है। Solution, electric field at a point is zero. हमने एक स्क्वायर लिया, ये एक स्क्वायर है, साइड ए ए, सब पॉइंट पर चार्ज क्यू है, सारे वर्टेक्सेस पर चार्ज कितना क्यू। हमने इस सेंटर पर निकाला तो जाहिर सी बात है इलेक्ट्रिक फील्ड तो जीरो होगा। कैसे सर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो कैसे होगा? सारे का मैग्नीट्यूड सेम, क्योंकि चार्ज सेम है और डिस्टेंस भी सेम है और के भी सब में सेम है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला क्या होता है? K Q by R square. तो सबके लिए के भी सेम, क्यू भी सेम और आर भी सेम। तो अब जब सब सेम है तो डायरेक्शन देखो, इसकी वजह से इधर, इसकी वजह से इधर, ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देगा, कैंसिल कर देगा, क्योंकि डायरेक्शन अपोजिट है और मैग्नीट्यूड सेम है, कैंसिल कर देगा। इसकी वजह से इधर, इसकी वजह से इधर, ये भी एक दूसरे को कैंसिल कर देगा क्योंकि दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है और डायरेक्शन ऑपोजिट। तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो जीरो है, यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है। लेकिन पोटेंशियल, तो पोटेंशियल कैसा क्वांटिटी? पोटेंशियल स्केलर क्वांटिटी, तो सबकी वजह से जुड़ जाएगा। तो इस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड तो जीरो है, लेकिन potential not equal to zero है, जो बराबर है किसके? तो सबका चार्ज सेम है, तो 4kq by और जो भी a by √2। तो इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो तो पोटेंशियल भी जीरो होगा, ये जरूरी नहीं है। तो पहला स्टेटमेंट हो गया फॉल्स। तो या तो ये है या तो ये, तो ये दोनों तो हुआ नहीं, तो इसे कट कर दो, इसे कट कर दो, अब इस दोनों में गेम चलेगा। अब दूसरा स्टेटमेंट देखिए क्या कहता है, potential at a point is zero. फिर से मैंने स्क्वायर लिया, फिर से मैंने स्क्वायर लिया, Q Q Q Q और यहां सेंटर पर, लेकिन इस बार मैंने ये माइनस लिया है और ये माइनस लिया है, कहानी सेम है। अब इस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड तो होगा, कैसे होगा सर? वही बात है, इसकी वजह से इस तरफ, इसकी वजह से भी इस तरफ, क्योंकि पॉजिटिव की वजह से दूर जाता हुआ रेडियली आउटवर्ड और निगेटिव की वजह से पास आता हुआ रेडियली इनवर्ड, तो दूर जा रहा है इसकी वजह से, लेकिन इसकी वजह से पास आ रहा है, इसकी वजह से इधर जाएगा, और इसकी वजह से भी इधर जाएगा। अब दोनों का रिजल्टेंट आएगा, वेक्टर्स कंपोनेंट या वेक्टर एडिशन जोड़िए तो रिजल्टेंट आएगा इसका। हाँ सर, तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो जीरो नहीं है, E vector not equal to zero, लेकिन पोटेंशियल जीरो है। कैसे? ध्यान से देखो, इस ये वाला इसको cancel, cancel means plus minus cut जाएगा, ठीक है, डायरेक्शन वाइज नहीं, क्योंकि पोटेंशियल स्केलर क्वांटिटी, तो इसकी जो वैल्यू आएगी पॉजिटिव में आएगी, और इसकी जो वैल्यू आएगी वो भी पॉजिटिव में, और इसकी जो वैल्यू आ जाएगी वो नेगेटिव में, इसकी भी जो वैल्यू आ जाएगी वो नेगेटिव में, तो दो पॉजिटिव वाला दो नेगेटिव वाले को कैंसिल कर देगा, तो पोटेंशियल कितनी हो जाएगी? जीरो। ओ my God, तो ये भी जरूरी नहीं है कि अगर इलेक्ट्रिक फील्ड, मतलब अगर पोटेंशियल जीरो हो तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी जीरो हो, ये जरूरी नहीं है। इसका मतलब दोनों ही स्टेटमेंट फॉल्स है, तो इसका सही जवाब हो गया डी नंबर। बात समझ में आई? नोट कर लीजिए इसे बेहतरीन अंदाज में, ये एक अच्छा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, नोट कर लो फर्स्ट क्लास अंदाज में कि इलेक्ट्रिक फील्ड अगर point zero at a point is zero है तो पोटेंशियल भी जीरो, ये जरूरी नहीं है, और पोटेंशियल अगर किसी पॉइंट पर जीरो है तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी जीरो हो, ये जरूरी नहीं है। चलिए अब दूसरा क्वेश्चन, ये एक अच्छा क्वेश्चन, इसे मिटा दो और मुझे जगह चाहिए होगा इसलिए, ठीक है, ये मिटा दिया मैंने, ठीक है, ध्यान से देखिए। अब दूसरा क्वेश्चन देखो, ये रहा, यहां Vx graph दिया हुआ, कहता है we have Vx curve and minus Q charge is placed at यहां पर x1 पर and Q charge is placed at x2 पर। We have to find the force on Q, minus Q पर फोर्स कितना लगेगा और Q पर फोर्स कितना लगेगा, ये हमें फाइंड करना है। ये Vx curve दिया हुआ है। अब ध्यान से देखिए इस तरह का सवाल कैसे बनेगा, या मैं तो कहूं कि पहले ये सवाल कर लो, पहले ये सवाल कर लेते हैं, ठीक है, फिर जगह हो जाएगा। तो ये पहले ये सवाल देखिए, ये वही इलेक्ट्रिक फील्ड EX curve दिया हुआ है, ये कौन सा कर्व दिया हुआ है? EX curve, और ये कौन सा कर्व दिया हुआ था? VX curve. तो इसको अभी छोड़ दीजिए, EX curve, ये क्या दिया हुआ है? EX curve. तो बेसिकली हमने फॉर्मूला क्या पढ़ा है? हमने फॉर्मूला पढ़ा है V initial minus V final is equal to integral E dr, यही पढ़ा है ना हमने, E vector dot dr, ये हमने पढ़ा है। तो यहां पर ध्यान से देखिए E dr, E dr मतलब बेसिकली E dr, अगर मैं इसका एरिया निकालूं तो E into dr होगा, E into dx होगा, E into x होगा। बेसिकली अगर मैं इसका एरिया निकालूं तो यही तो होगा लेंथ इंटू ब्रेथ। तो लेंथ कौन है? इलेक्ट्रिक फील्ड, और ब्रेथ कौन है? एक्स, तो EX।
EX, तो इसका मतलब कि अगर हमें VI minus VF निकालना है तो इस फॉर्मूला को हमने थोड़ा मॉडिफाई करके लिख दिया, area of EX curve, EX graph. Oh my gods, area of EX graph. ये कॉमन सेंस वाली बात थी जो आपको खुद लगानी है। VI minus VF area of EX graph, बात समझ में आई। अब VI minus VF is equal to area of EX graph हो गया है, तो आप ध्यान से देखिए हमें कहां पर निकालना है, 4, 0 पर। 4, 0 पर मतलब यहां पर निकालना है। 0, 0 पर 10 वोल्ट है, तो V initial कितना है 10 वोल्ट, माइनस V final कितना है तो 4 is equal to, ठीक है 4 पर निकालना है, तो इसका एरिया ऑफ EX graph क्या हो जाएगा, तो ये क्या है 2 और 10, मतलब कि ये रेक्टेंगल है, तो इसके लिए यूज करेंगे लेंथ इनटू ब्रेथ, और इसके लिए यूज करेंगे half base into height, VB या V4 जो भी 4 मान लो। तो हाफ लेंथ इनटू ब्रेथ, तो लेंथ कितनी 10, ब्रेथ कितनी 2, प्लस ये कितना हो जाएगा हाफ, बेस कितना है 4 माइनस 2 2, और हाइट कितनी है 10, तो 2 2 चला गया, ये कितना आ गया 20 plus 10 is equal to 10 minus V4, तो 30 आ गया। 30 इधर आया तो कितना हो जाएगा -20, 30 इधर आया तो -30, और -30 में से 10 गया तो कितना हो गया -20, तो V4 potential कितना होगा -20 वोल्ट। बात समझ में आ रही है तो फटाक से नोट कर लीजिए, इसमें कोई खास बात नहीं। -20 वोल्ट आंसर आ गया। तो दिमाग में रखना है कि फॉर्मूला अगर आपको EX curve दिया रहे और पोटेंशियल पूछे तो डायरेक्ट उसका एरिया निकाल दीजिए, ये सब तो कॉमन सेंस वाली बात है। नोट कर लिया होगा आपने बेहतरीन अंदाज में। चलिए अब हम इससे आगे बढ़ते हैं, इससे आगे बढ़ते हैं और ये वाले क्वेश्चन को करते हैं, ठीक है, इस सवाल को करते हैं। अच्छा क्वेश्चन है ये, ध्यान से देखिए। Vx graph हमने पढ़ा है अभी just, E is equal to होता है माइनस dV by dr, यही ना होता है minus dV by dr। dV by dr is basically क्या है, स्लोप। क्या लिख सकते हैं, slope of Vx curve, slope of Vx curve. dV by dr को क्या लिख सकते हैं, Slope Of Vx curve. अब ध्यान से देखिए, मैं थोड़ा कलर चेंज करूंगा, ध्यान से देखिए ये क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में इस पॉइंट पर, पहले x1 point पर, ठीक है, पहले हम x1 के लिए काम कर रहे हैं, फॉर x1, x1 के लिए काम कर रहे हैं। ये x1 के लिए हमने स्लोप ड्रॉ किया, x1 के लिए हमने स्लोप ड्रॉ किया, तो स्लोप आया पॉजिटिव। x1 के लिए स्लोप क्या है, पॉजिटिव है, slope is equal to positive.
Slope is equal to positive. अब यहां डालिए E is equal to minus और slope of Vx curve is positive, तो इलेक्ट्रिक फील्ड is basically क्या आया? Negative. Electric field is basically क्या है? नेगेटिव। और इलेक्ट्रिक फील्ड अगर नेगेटिव आया है, इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड किधर है? Left side. Electric field is equal to negative since therefore electric field is towards left side. Left side, left side means कि इलेक्ट्रिक फील्ड कुछ इस तरह है, इस तरह है मतलब कि इलेक्ट्रिक फील्ड किधर से किधर चलती है? Positive to negative. अब पॉजिटिव टू नेगेटिव है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है। और यहां पर हमने x1 पर इलेक्ट्रिक फील्ड किधर है ये पता चल गया, पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ। अब यहां पर हमने क्या डाल दिया? Negative, minus Q charge. तो जैसे ही अगर हम यहां माइनस क्यू चार्ज पुट करेंगे तो जाहिर सी बात है ये इधर मूव करेगा पॉजिटिव की तरफ, तो फोर्स किधर लगेगा? Towards right. Force is towards right, ये आंसर है। मतलब माइनस क्यू पर फोर्स किधर किधर लगेगा? राइट की तरफ। माइनस क्यू पर फोर्स किधर लगेगा? राइट की तरफ। अब आते हैं फॉर x2, x2 के लिए काम करते हैं। अब x2 के लिए काम कर रहे हैं, फॉर x2, ध्यान से देखिए, फॉर x2, x2 के लिए हमने स्लोप ड्रॉ किया, x2 के लिए हमने स्लोप ड्रॉ किया, तो ये तो कुछ ऐसा आया, मतलब स्लोप नेगेटिव है। स्लोप क्या है? नेगेटिव। तो स्लोप क्या है इसके लिए भी? Slope is negative, slope is equal to negative. Slope negative आया तो E क्या है? माइनस, और Slope Of Vx curve, तो स्लोप ऑफ Vx curve क्या है? नेगेटिव। तो नेगेटिव नेगेटिव हो जाएगा positive, positive means therefore electric field किधर है? Right side. E vector is towards right, towards right इधर है, मतलब कुछ ऐसा, कुछ ऐसा है, इसका मतलब ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव, पॉजिटिव टू नेगेटिव। और यहां कौन सा चार्ज रखा हुआ है? प्लस क्यू। तो आपको पता है प्लस क्यू है तो ये किधर मूव करेगा? माइनस की तरफ। तो फोर्स किधर लगेगा? ये भी लगेगा towards right. Force is towards right, force is towards right. बात समझ में आ रही है? तो ये बेहतरीन क्वेश्चन था, अच्छा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन, नोट कर लीजिए इसे फर्स्ट क्लास अंदाज में। बेहतरीन की कहानी, यहां तक की कहानी आपने बेहतरीन अंदाज में समझ ली होगी। तो मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। इसके बाद हम लोग समझेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, जिसका लेक्चर यहाँ डिस्प्ले हो रहा है, तो पहली फुर्सत में जाकर देख लीजिए। रटने वाला सेगमेंट है, लेकिन उस रटने वाले सेगमेंट से jee में कैसा सवाल पूछा है, ये सारी चीजें हमने उसमें डिस्कस की है, तो जाकर देख सकते हैं। और मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अपना ख्याल रखें। Good bye and thank you so much.